ये मेरे पास ओप्पो की डिवाइस है दोस्तों, बैक साइड में आप देख सकते हैं ओप्पो की ब्रांडिंग है और इसका मॉडल नंबर है oppo a3x। इस डिवाइस में प्रॉब्लम ये है दोस्तों कि डिवाइस हमारी पूरी तरह से पासवर्ड लॉक है। तो इस वीडियो में मैं oppo a3x को अनलॉक करने का बिल्कुल फ्री तरीका बताऊंगा और मेरी इस वीडियो को देखने के बाद घर बैठे बैठे विदाउट Pc विदाउट laptop बिल्कुल फ्री में आप oppo a3x को अनलॉक कर पाएंगे, यानी कि इसका पैटर्न, पिन या पासवर्ड लॉक बिल्कुल फ्री में रिमूव कर पाएंगे। तो दोस्तों आपने देखा डिवाइस हमारी पूरी तरह से पासवर्ड लॉक है। अब ध्यान से सुनिए इसे अनलॉक कैसे करना है। देखिए दोस्तों, डिवाइस को अनलॉक करने के लिए सबसे पहले आपको इसे पावर ऑफ करना होता है। जब आपकी डिवाइस पावर ऑफ हो जाए तो डिवाइस के राइट साइड की तरफ देखेंगे दोस्तों आपको तीन बटन्स दिखाई देगी। सबसे ऊपर की तरफ वॉल्यूम अप, उसके बाद वॉल्यूम डाउन और बिल्कुल नीचे की तरफ पावर अनलॉक बटन। ध्यान से सुनिए इस डिवाइस को अनलॉक कैसे करना है। जैसा कि मैंने आपको बताया, सबसे पहले आप डिवाइस को पावर ऑफ कर लें। जब आपकी डिवाइस पावर ऑफ हो जाए तो आपको करना क्या है, ये जो डाउन बटन है और ये पावर अनलॉक बटन, आपको सिंपली करना क्या है, इन दोनों बटन्स को एक साथ प्रेस करके रखना है फाइव सेकेंड के लिए। ओके, फाइव सेकेंड तक प्रेस करके रखेंगे, आप देखेंगे आपकी डिवाइस ऑन होगी और डिस्प्ले पे ओप्पो का लोगो दिखेगा। ध्यान रहे, डिवाइस जैसे ही ऑन होगी और ओप्पो का लोगो दिखेगा ना, आप तुरंत इन दोनों बटन से अपनी फिंगर हटा लेंगे। ओके, उसके बाद मैक्सिमम फाइव सेकंड तक वेट करेंगे तो आप देखेंगे आपकी डिवाइस कंप्लीटली रिकवरी मोड पर एक्टिव हो जाएगी। ओके, मुझे उम्मीद है मेथड आपको अच्छी तरह से समझ में आ चुका है। चलिए ये चीज मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूं। अभी भी देख सकते हैं डिवाइस हमारी पूरी तरह से पासवर्ड लॉक है। दोस्तों मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले आपको इसे पावर ऑफ करना है। पावर ऑफ करने के लिए वॉल्यूम अप और पावर बटन, इन दोनों बटन को एक साथ प्रेस करें और सबसे पहले आप डिवाइस को पूरी तरह से पावर ऑफ कर लें। डिवाइस पावर ऑफ हो गई। अब ध्यान से देखिए, ये चीज मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाने जा रहा हूं। आपको मैंने बताया था दोस्तों कि आपको डाउन बटन और पावर बटन, इन दोनों बटन को एक साथ प्रेस करके रखना है फाइव सेकेंड के लिए। तो ये देखिए इन दोनों बटन को मैंने प्रेस किया। ध्यान रहे, डिवाइस जैसे ही ऑन होगी ओप्पो का लोगो दिखेगा, आपको तुरंत इन दोनों बटन से अपनी फिंगर हटा लेनी है। ओके, और अब दोस्तों मैक्सिमम फाइव सेकेंड वेट करिए, आप देखेंगे आपकी डिवाइस कंप्लीटली रिकवरी मोड पर एक्टिव हो जाएगी। और ये देखिए दोस्तों, फाइनली हमारी डिवाइस कंप्लीटली रिकवरी मोड पर एक्टिव हो चुकी है। अब दोस्तों यहां पे देख सकते हैं ऊपर की तरफ चाइनीज लैंग्वेज है और बिल्कुल नीचे की तरफ इंग्लिश लैंग्वेज है। हमारे लिए जो कंफर्टेबल लैंग्वेज है वो है इंग्लिश, तो हम सिंपल यहां इंग्लिश लैंग्वेज पे क्लिक करेंगे। इंग्लिश लैंग्वेज पे क्लिक करते ही अब ऊपर की तरफ देखिए रिकवरी लिखकर आ गया और यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिख रहे हैं, format data, reboot device और पावर ऑफ।
आपको डिवाइस को अनलॉक करना है, इसका पैटर्न, पिन या पासवर्ड लॉक ब्रेक करना है, इसलिए आपको क्लिक करना होगा format data पे। तो यहाँ से format data पे मैंने क्लिक किया। format data पे क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पे न्यू इंटरफेस देखने को मिलेगा। सबसे ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं लिख के आ गया format data, और यहाँ पे ध्यान दीजिए लिखा है प्लीज इंटर वेरिफिकेशन कोड, और यहाँ पे देखिए चार अंकों का कोड है। ध्यान दीजिए ये जो कोड है कंटिन्यू चेंज होता रहता है। मेरे कहने का मतलब यह है दोस्तों कि अगर यही सेम प्रोसेस आप अपने डिवाइस में फॉलो करेंगे तो आप देखेंगे कोड चेंज हो जाएगा। देख सकते हैं दोस्तों कोड चेंज हो गया। तो पूरा कहने का मतलब यह है कि कोड को लेकर आपको कंफ्यूज नहीं होना है, कोड कंटिन्यू चेंज होता रहता है। तो अभी हमको करना क्या है, ये जो कोड दिया हुआ है ये कोड हमको यहाँ पे मैनुअली एंटर करना है। तो ये देखिए कोड मैंने एंटर किया। कोड एंटर करते ही अब देखिए यहां पे लिख के आ गया format data, उसके बाद लिखा all user data will be reset, और आपके सामने दो ऑप्शन है कैंसल और फॉर्मेट। ध्यान दीजिए यहां पे आपको क्लिक करना होगा फॉर्मेट पे, लेकिन अगर आप फॉर्मेट पे क्लिक करेंगे तो आपके डिवाइस का जो भी डेटा है वो सारा डेटा डिलीट हो जाएगा। ये वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने मेंशन कर दिया है और ऐसा कोई तरीका नहीं है जिससे कि इस डिवाइस का डेटा बचाया जा सके। तो चूंकि दोस्तों हमें डिवाइस को अनलॉक करना है इसलिए फाइनली हमें क्लिक करना होगा फॉर्मेट पे। तो यहां से फॉर्मेट पे मैंने क्लिक किया और ये देखिए वाइपिंग प्लीज वेट, कुछ सेकंड वेट करिए। जैसे ये प्रोसेस कंप्लीट होगा डेटा फॉर्मेटेड का मैसेज आएगा। देख सकते हैं प्रोसेस कंप्लीट हुआ और डेटा फॉर्मेटेड का मैसेज आ गया। तो डेटा फॉर्मेटेड का मैसेज आ गया, इट्स मीन कि डिवाइस पूरी तरह से अनलॉक हो गई। तो अभी आपको क्लिक करना होगा ओके पे। तो यहां से मैंने ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करते ही डिवाइस आपकी रिबूट हो जाएगी। डिवाइस रिबूट हो गई ना। अब दोस्तों आपको वेट करना है इसे पूरी तरह से ऑन होने तक। जब डिवाइस रिबूट होकर पूरी तरह से ऑन होगी आप देखेंगे आपके डिस्प्ले पे पहले की तरह किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं करेगा और आपकी डिवाइस oppo A3x पूरी तरह से अनलॉक हो जाएगी। इस वीडियो में मैंने बताया oppo A3x को अनलॉक करने का बिल्कुल फ्री तरीका। आई होप कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी, पसंद आएगी। अच्छी लगी वीडियो तो प्लीज वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए, चैनल को सपोर्ट और सब्सक्राइब करिए। वीडियो से रिलेटेड अगर आपके कोई क्वेश्चंस हैं तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछिए, या अगर आपको किसी भी ब्रांड की कोई भी डिवाइस घर बैठे-बैठे अनलॉक करवानी हो तो इसके लिए आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा कांटेक्ट डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। फिलहाल अभी आपको वेट करना है इसे पूरी तरह से ऑन होने तक।
बना था, उन्होंने बोला बना दीजिएगा तो मैं।
अब यहाँ देखिए दोस्तों, मैक्सिमम एक मिनट वेट करने के बाद डिवाइस हमारी रिबूट हुई और रिबूट होकर पूरी तरह से ऑन हो चुकी है। देख सकते हैं डिस्प्ले पे किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं कर रहा। चलिए कंप्लीट सेटअप करते हैं। सबसे पहले क्लिक करना होगा आपको इस एरो पे। यहां से सिंपल आप नेक्स्ट पे क्लिक करें। यहां से आपको अपनी कंट्री इंडिया सेलेक्ट करना है। उसके बाद आप सिंपल कंटिन्यू पे क्लिक करें। यहां से नेक्स्ट पे क्लिक करें। वंस अगेन आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहां पे देखिएगा स्किप, आप स्किप पे क्लिक करें। ओके, कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे आ चुके हैं। तो यहां ऊपर की तरफ देखेंगे दोस्तों स्किप का ऑप्शन शो करेगा, आप स्किप के ऑप्शन पे क्लिक करें। नीचे की तरफ दिखेगा मोर, आप मोर पे क्लिक करें। वंस अगेन मोर पे क्लिक करें। एक्सेप्ट आ गया, आप इस पे क्लिक करें। अनलॉक मेथड का ऑप्शन आ गया, तो यहां से आप चाहें तो अपने डिवाइस में फिर से pattern, pin, password, फेस या फिंगर लॉक अप्लाई कर सकते हैं। इस ऑप्शन को मैं स्किप करूंगा, इसलिए मैंने स्किप पे क्लिक किया। यहां नीचे से सिंपल आप नेक्स्ट पे क्लिक करें। यहां देखिए दोस्तों नेविगेशन के दो ऑप्शन है, बटन या गेस्चर, आपको जो पसंद आए वो सेलेक्ट करें। उसके बाद आप नीचे से डन पे क्लिक कर दें। कलर ओएस नीचे की तरफ आपको दिखेगा गेट स्टार्टेड, आप इस पे क्लिक करें और बस अब जाके आपकी डिवाइस oppo A3x इसका pattern, pin या password लॉक पूरी तरह से रिमूव हो गया। इस वीडियो में मैंने कंप्लीट सेटअप करके दिखा दिया। तो दोस्तों ये पूरा फुल प्रोसेस था oppo A3x को अनलॉक करने का। उम्मीद है वीडियो आपको जरूर पसंद आएगी। अच्छी लगे वीडियो तो प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए, लाइक करिए। ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस की कंटिन्यू नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सपोर्ट करिए, सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching this video.